इम्पॉर्टेंट लेक्चर हैं, महा इम्पॉर्टेंट लेक्चर, आज पीटा फ्रेशर जारा पढ़ा दिया था, असल में उनमें चल लगी थी मियोसिस, माइटॉसल मियोसिस समझ रहो ना, अब उनमें शुरू भी जेनिटिक्स, तो जब मियोसिस चलेगी आपके यहां, जब मियोसिस चलेगी आपके यहां, तो पिटा आपके हां भी यो लेक्चर लंबा खेजेगा, तो आज फ्रेशर असल में छूटा ही लगभर तीन मजे के आसफास है, ठीक्ट, तो और तीन मजे छोड़ेगी तो तुरंट नहीं आप आएंगे, वगेर खाना खाई तो भी नहीं पढ़ाओंगा, खाना खाया हूँ आँ आँ उसके बाद पढ़ाओंगा, आओ, बेहत इंपोर्टन लेक्षर है, आज के लेक्षर पर पूरी हूमन फिजियोलोजी खड़ी है पिर सुन लेना मेरी बाद, आज के लेक्षर पर पूरी हूमन भईया, आज का लेक्षर बहुत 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 इंपोर्टन लेक्षर है, आज का लेक्षर अगर आप सीख गये तो समझ लेजिए, आदी से जादा ही मन फिजियो आपकी गृप में आ गई, आराम से सुनिए कल आप लोग कहा अपसेंट थी, आप और आप, दो दिन से अपसेंट थी, हड़ी हूँ, तुम्ही से कह रहा है, चेश में शकड़ी हूँ, तुम्हारे पीछे, तुम्हारा तो पहला लेक्ष्य आज है, चरवाह अपनी हर भेड़ को बह जानता है, हाँ बताओ, ताह अपस आप भी सो गएगी, तो बताना नहीं है, बैठो बैठो, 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 आराम आराम से सीखिएगा, एक एक बात सीखिएगा, आज आप बॉडी के हर एक ब्लड के पाइप को समझोगे, कि कहा पर कौन सा पाइप गया है, और किस पाइप का क्या नाम है, एक एक जाईएगा, कॉपी किताब शोड़ दीजे, अभी कुछ भी ड्राउ मत कीशेगा, बोल्ड की तरफ देखेगा, मान लीजे, ये कोई चच्चा है, क्योंकि ये बोल्ड नीचे की तरफ स्लाइड नहीं होता है, इस वज़े से हम लोग बॉड़ी को दो पार्टने मनाईएंगे क्लियर, एक यहां तक और एक उसके नीचे, अब देखना, मान लीजे, ये कोई चच्चा है, हुमन फिजिलोजी का सबसे बेसिक, सबसे इंपॉर्टन नेक्चर, ठिक, ये बताओ, इस पर ये सेलेक्ट होता है या, होता होगा, होता होगा, बहुता होगा, ऐसा नहीं हो सकत लेटर सपोस्ट, ये कोई चच्चा है, क्या है, चच्चा, और ये हो गया उनका हाथ, बोल्ट छोटा पड़ जाएगा, अब कैसे दिखाएंगा, अच्छा तुम समझने के लिए में सर और छोटा कर दोशा जाएगा, पक्ता है, ये सोरू भईया है, जो कार्ड नहीं चेक करते हैं, अरे सोरू भईया, हाइट इतनी जादा और सर इतना छोटा, आओ बेटा एसी गोल दीजे तुरा, आए गोल की तरफ देखेगा, लेक्चर को सीखेगा, समझेगा, आपकी बोड़ी में कौन सा ब्लट का पाइप कहां से निकला है, कहां को ग और ये हो गया उनका हाथ, और ये हो गया उनका धाड़, मैंने कहा था, बीचो बीच, बीचो बीच, एक मसल का परदा जाता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, डाया, फ्राग, बीचो बीच मसल का एक परदा जाता है जिसे हमनों क्या बोलते है डाया फ्राइडा डाया फ्राइडा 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 फ्राइड देखते जाना और समझना अच्छे से आपकी बॉड़ी में दो तरीके का ब्लड बहता है एक ब्लड कहलाता है और एक ब्लड कहलाता है डी औक्सीजिनेटेड बताईए और डी औक्सीजिनेटेड किस ब्लड में औक्सीजन मौजूद होगी दोनों ब्लेड में ऑक्सीजन होगी गलत जवाग है यह जो नाम पड़ा है आपके मन में लगा बहिया जो ब्लेड है आपका वो दो प्रकार का आपको लगा ऑक्सीजिनेटेड में ऑक्सीजन होगी गलत ऑक्सीजिनेटेड में तो ऑक्सीजन होगी Oxygenated के साथ-साथ Deoxygenated Blood में भी क्या होगी Oxygen अब नाम क्यों Deoxygenated पढ़ा ये मैं अगले चैप्टर में बता हूँगा दोनों Blood में Oxygen होगी और दोनों Blood में Carbon Dioxide होगी तो सर्थ नाम इसका Oxygenated क्यों पढ़ा बेटा कौन सी गैस जादा है इस आधार पर अगर Oxygen जादा है तो Oxygenated और अगर Carbon Dioxide जादा है तो Deoxygenated भाई दो गैस है अगर मैं उपर देखते रहे बटा बहुद इंपोर्टेंट है यह मैं बहुत आराम आराम से बोलने लगे ना समझा ना वही लेक्शर है जो पूरी Human Physio का Basic बनाएगा Oxygenated में Oxygen जादा Deoxygenated में Carbon Dioxide जादा बाद जादा और कम की होती है बस अब दो गैस हैं एक को जादा बोल दिया मतलब Oxygenated में Carbon Dioxide जादा बोल दिया मतलब Oxygen क्या हो गई कम क्या यह बास समझ में आ गई बोलो यार यह बताओ Oxygen और Deoxygen में कौन से Blood का Color Blue होगा Deoxygenated Blood का Color कभी Blue होता ही नहीं है आपने कभी ऐसा देखा है किसी का हाथ कटे और Blue Color का खुन निकले तो आपने कैसे बोल यह Deoxygenated Blue Color का होगा आपने यह सब कभी सोचते नहीं हो ला बस टीचर आया पढ़ाया और सब ओके आ गया Yes भाई सवाल करना सीखो जितना पूछने की दम हो तना पूछो पहले Blood दोनों लाल होता है चाहे Oxygen हो चाहे Deoxygen हो Blood दोनों लाल है बस फरत पढ़ता है कि एक होता है चटक लाल होता है चटक लाल जैसे जिस कलर का दुलहन का जोड़ा होता है दुलहन जानते हो दुलहन नहीं जानते हो दुलहन जानती ही हो एक होता है जैसे दुलहन का जोड़ा बिलकुल चटक लाल जो ऑक्सिजेटेट बर्ड होता है वो बिलकुल ब्राइट रेड होता है बिलकुल चटक लाल खड़ी हो तुमसे कह रहा हूँ इनकी ये शर्ट है टी सर्ट है तो इनकी जो टी सर्ट है इनकी टी सर्ट का कलर बताईए लाल है कि हलका ब्लैक इश रेड है बुलो बजा तो बस आज तक तक तो आमें यही दो बताया गया कि ऑक्सी लाल और डी ऐक्सी ब्लू बताया नहीं गया वो दर्शाने का तरीका है, समस्या क्या है, लड़कियों को तो रंगों की पहचान अच्छी होती है, भाई अगर लड़कियां कुछ खरीदने जाती हैं, तो दुखानदार परिशान हो जाता है, बात फैक्ट है, मानती हो या नहीं, यह अगर जाएंगी तो इसमें यह कहें सस्ता, इधर इधर कहा हूं अम्मा, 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 कहा हूं, इधर ही इंपोर्टन बात हो रही है, उपर देखो, अरे कहा हूं, सुनो, इंपोर्टन बात है, तुमी से कह रहा हूं, तुमी से कह रहा हूं, इधर देखो, अब लाल, भाई डार्क रेड और ब्रा लड़कों को अगर महरून कलर दिखा दो लाल रंग दिखा दो, महरून कलर दिखा दो लाल रंग, लड़के कहेंगे एक ही है, हाँ हाँ उनके लिए एक ही ही है, चाहें महरून बोल दो चाहें, लाल बोल दो, अब दो लाल के भी बहुत शेड है, खड़ियो बें, खड़ियो खड़े हो तुम तुमसे कहा है ये तीनों लाल है लड़कों के लिए ये तीनों लाल है लड़के भूदी नहीं बता पैंगे डार्क रेडेट है ये रेड़ भू रेड़ इस वज़े से रिप्रेजेंटेशन करने के लिए ओक्सीजिडेट को हमने क्या कह दिया red और deoxygenated को बोल दिया blue वरना blue color का कुछ भी हमारी body में नहीं होता क्या आपको यहां कुछ नया सीखने को मिला इसलिए मैं कहता हूँ the most misunderstood subject is biology सबको लगता है आती है लेकिन आती तो है पर गलट आती है यह नहीं पता होता सबको लगता बायो आती है भाई यह हमने कभी सोचा क्यों नहीं इतनी बेसिक बात हम कह रहे हैं किसमे oxygen जादा आप कह रहे हैं मैंने कहा किसमे oxygen है आपने कहा oxygenated बिलकुल गलत बार दोनों में oxygen है दोनों में carbon dioxide है कौन सी जादा कौन सी काम सवाल यह बनता है एक गम clear है वाली बात अब आओ बिटा इनर देको बोल्ट की तरफ वापस आओ यह बताओ समाज में गंदे लोग जादा है अच्छे विडिया तुम लोग बताओ गंदे की अच्छे गंदे लोग जादा है आप अपने आपको समाज में इंक्लूड कर रही हैं मतलब समाज में गंदे लोग जादा है अच्छे लोग काम है जितने भी class में right hand वाले हैं हा इदर थब्षेट खराब है क्या हाँ थब्षेट खराब है थब्षेट एक रोजे उश्टा है तो अब बिटा यह दख वाले है लेफ्ट वाले लेफ्ट वाले भरी क्लास में एक भी लेफ्ट अच्छा आप हैं? अच्छा आप भी राइट हैं? अच्छा कैमरा सेट कर रहे हैं. बर पूरी क्लास में एक भी लेफ्ट हैंड वाला नहीं है बिटा. एक आथ होंगे गलती से एक आथ छिल्गोजा होगा. पूरी की पूरी क्लास लगब क्या है? राइट है. समाज में गंदे लोग भ बाले ब्यूद्ध है God पुछे क्यों नहीं बोला। विटा मैं दोनों हैं दोनों से लिखता हूँ। राइट से भी लिखता हूँ। जरुवट के अनुसार। अज जब अनॉट्मी बढा होगा तो दोनों हट चलते हैं। आप समझने में हल्ड के राइट साइड' ये ट्रिक है, कॉंसेप्ट नहीं हाल्ड के राइट साइड हमेशा गंदा ब्लेड बहेगा गंदा ब्लेड मतलब डी-oxygenated ब्लेड समाज में गंदे लोग जादा, राइट हेंड वाले जादा हाल्ड के राइट साइड आपका, कैसा ब्लेड बहेगा? गंदा, गंदा ब्लेड मतलब डी-oxygenated ब्लू से दिखाएं या रेट से? बोलते ही नहीं हो या, ब्लू से तो मैंने इधर साइड क्या कर दिया? ब्लू कलर से रखन दिया ठिक, अभी कर दूना सही कर दूना और हल्ड के लेफ्ट साइड हमेशा बहेगा oxygenated blood चटकला, बिलकुल सही bright red समझना, ये हो गया आपका हल्ड हल्ड के right side कैसा blood? deoxygenated और left side कैसा blood? oxygenated जल्दी बताओ बोलते ही नहीं हो यार इतनी महबस से, आराम-ाराम से सिखाता हूँ एक एक चीज देखो अब ये हो गया आपका हल्ड पहले बताओ, ये बात एक दम clear होगे हल्ड के right side क्या होगा और left side क्या होगा? right हमेशा deoxy, left हमेशा oxy clear है? आओ, इदर आओ, अब मेरी बात सुरो अगर कोई blood समझना मेरी बात आपके हल्ड से निकल कर cells तक जा रहा है तो cell उससे क्या निकाल लेंगी? oxygen अगर भाई, हल्ड contract किया हल्ड सिकुला और blood किसके पास गया? cell के पास तो cell क्या करेंगी? उससे ले लेंगी? oxygen और बगले में डाल देंगी carbon dioxide अब ये blood carbon dioxide वाला किसके पास जाना चाहिए? lungs के पास ताकि lungs इसकी carbon dioxide निकाल दे समझना मेरी बात फिर सुनो हल्ड contract किया blood शपाक से निकला बताओ oxygen उपर जिले जानी है कि नीचे की दोनों तरफ अर्थाथ कुछ blood के pipe oxygen लेकर गया है उपर कुछ blood oxygen लेकर गया नीचे अब नीचे समझना मेरी बात नीचे से blood को कहा आना है उपर किसके पास आना है? lungs के पास cell क्या करेंगी oxygen ले लेंगी carbon dioxide डाल देंगी अब carbon dioxide वाला blood जिसमे carbon dioxide जादा बताओ ऑक्सी की डी-ऑक्सी वो लोटेंगा वापस लेकिन यार वापस लोटने के लिए कितना pressure blood में बाकी नहीं रह जाता कोई चीज कितनी भी तेजी से फेको कितनी भी तेजी से फेको एक limit के बाद उसका pressure क्या हो जाएगा? बॉडी में कौन सा ऐसा अंग है जो blood में pressure पैदा करता है बोलते ही नहीं है समझ ना blood गया cell ने oxygen निकाली बदले में क्या डाली carbon dioxide लेकिन अब उस blood का pressure हो चुका है बहुत काम क्या कर रहे यार अगर माल लो यही height है यह क्या है height अगर अगर यह pressure मारा हो उतनी दूर तो गया? अब एक को चीज कितने भी pressure से मारोगे एक limit के बाद pressure क्या हो जाएगा? drop क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा? अब blood कहता है मुझको lungs के पास ले जाओ मुझको साफ होना है मुझे carbon dioxide बाहर कर ली है और oxygen अंदर ले नहीं है लेकिन blood बागू तुमारे पास क्या नहीं है? pressure कि तुम lungs तक पहुच पाओ काईदे से इस वज़े से अब blood वापस किसमें लोटेगा? hurt बताओ इस blood में सुन्दे लिखो मत यार यह लिखने की class नहीं, यह सुनने की class है यह पूरी human physio का बेशिक है इसी पर सब कुछ खड़ा हुआ है जितने chapter है breathing and action, low gases, body fluid and circulation खुद extractive productivity, elimination, locomotion, neural control and coordination chemical control and coordination, reproductive system जितने भी हैं सब इसी lecture पर खड़े हैं इसके मन से सुन्ते हैं जो blood वापस height को आ रहा है जो blood वापस height को आ रहा है बताओ वो oxy है कि deoxy height को क्यों आ रहा है ताकि pressure बल जाए अब वापस बिटा अगर height को आ रहा है तो बताओ deoxy blood किदर जाएगा, right या लै एक दम clear रहे हैं बार आवास तेज है क्या आवास तेज है क्या तुम्हे तेज लग रही है मेरा आवास कुछ जादा ही तेज है हमें ऐसा लग रहे है धीवे कर दे हाँ तड़ाओ बेर क्योंकि तुम माइक से पढ़ने गया दरते हैं माइक से पहले नहीं पढ़ाता तो अरे तुमसे कह रहे हैं खड़ी हो जी आ माइक से पहले नहीं पढ़ाता कहां पढ़ते दे खारेसर अच्छ पीमेश कैसे मिला ने आएगा तो सब समझ में अच्छ ये जॉइन करना है बटा हम माइक से ही पढ़ाएं ठीक है अगर तुम कहो अगर तुम्हें दिक्कत हो तुम्हें ले माइक से खटा दे मट पढ़ाएं अप सुनो हमारी बाल गंदा गंदा ब्लेड गंदा ब्लेड मतलब उक्षी की डी ऑक्सी डी उक्सी उपर से भी आएगा और नीचे से भी आएगा उपर से देखो कहां कहां से आएगा ब्रेंग देरे देरे आदत पढ़ जाएगी समझ गया है अचा जब तुम लोग घर जाते हो गए तो मम्मी लोगों से जब बात करते हो कि तो मम्मी लोग बोलती है तो ना किति तेज की बोल ले होता है ना क्योंकि आपकी यहां पढ़ पढ़के आदत पढ़ चुकी होती है माइक है sound system पूरे में वो तो बिटा को ये वाला हॉल है अगर कहीं एक्सिस वाले हॉल में बैटी होती तो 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 नहीं भड जाते वहां तो अठारा इसमीकर ही लगे हुए है तो इधर सुनो मेरी बार तो भाई हर्ट बीच में ब्लेड उपर से भी गंदा गंदा आ रहा है और ब्लेड नीचे से भी गंदा गंदा आ रहा है उपर से कहां कहां से आ रहा है देखो हर्ट यहां है दोनों हाथ से अरे यार हर्ट यहां है ब्रेन से आख से नाक से कान से जवरो से बोलो भई या इन सारी चीजों से ब्लेड किसमें आ रहा होगा हर्ट में नीचे कहां कह हाथ का इमेन खेल है लिवर से जहां पर हाथ रखता हूं वह पर उखोता है ध्यान लखना लिवर से इस चमक से इंटेस्टाइन से इस चमक कर उठाओ तो उसके नीचे स्प्लीन से बिलकुल पीछे किडनी पीछे, पीछे, किड़नी से, बोलो यार, पीछे किस से आ रहा होगा, किड़नी से, नीचे दोनों, टांग से, और भी तमाम अंग हैं, जिन से गंदा गंदा ब्लेड आ रहा होगा, अब स्वादा अनुसार आप तमाम किसे मानते हैं, मुझे नहीं पता है, आओ बेटा, इसक हाओ, हाथ से आ रहा है, गंदा गंदा ब्लेड, आख से आ रहा है, ब्रेन से आ रहा है, बेटा, तुम लोग तो डाइगराम करेक्ट कर ले ला, ब्रेन वाला पाइप नीचे से ले ले ले, ठीक है, हाथ से आ रहा है, नाख से आ रहा है, कान से आ रहा है, जबलो से आ रहा ह ये सारे जगा जगा से जो ब्लट के पाइप है ये आपस में मिल जाएंगे सर ये तो हमको लग रहा है कि जैसे छोटे छोटे नालियां आपस में मिलकर बड़ा सा क्या बनाती है नाला और नाला जाकर गिर जाता है किसमें नदी में अरे पतली पतली नालिया मिलकर क्या होता बना देती है, नाला, सर ऐसे ही पतली पतली नालिया बच्छो, आपस में मिल जाएंगी और मिलकर खुलेगी राइट साइड, खुल गई भईया, अरे खुल गई है भईया, पतली पतली नालिया मिलकर मोटा बनाई, नाला, ऐसे ही न लिवर से, टांगों से, दोनों टांगों से, और भी तमाम अंग हैं किडिनी से, अब यह तको, तुमारी इच्छा, स्वादा, अनुसार, आप तमाम क्या मानते हैं, आप जाने हैं, यह गंदा गंदा ब्लेट किसमें किरा, अब मैं सिंबल दे दू जरा, कि ब्लेट फ्लो कैस में किरा, ब्लेट बताओ, इस समय राइट एट्रिया में है, या लेफ्ट, राइट, राइट एट्रिया से बच्छो ब्लेट किसमें जाएगा, राइट, वेंडर के, नहीं मैंने पूछा ब्लेट से, कि क्या चाहते हो, क्यों आए हो दिल में, कहते हैं, असल में जब गए तो सेलवा जो है, ऑक्सीजन ले ली, सियो टू डाल दी, और ये सब करने के दौरान प्रेशर हो गया बहुत कम, हम जाना चाहते थे लंग्स के पास, मंजिल हमारी क्या थी, लंग्स, क्योंकि वही क्या करेगी, सियो टू, और ओ टू, अंदर, तो हम करे ठीक है बही है, लं में सम्न ताइं, गिर्णी सम्री, ये हमान लेजे है आपके ब्लुट Спरी, ये बताओ, मैंने कल बताया था, कोई भी ब्लट का पाई, जो ब्लट को हर्ट के अंदर अ डालेगा, कोई भी ब्लेट का पाई जो ब्लेट को हल्ट के अंदर डालेगा वो आल्ट्री या वेन पक्ता अगर कोई ब्लेट का पाई ब्लेट को हल्ट के अंदर डालना ये सारे पाई ब्लेट को किदर डालना है हल्ट के अंदर ये सारे पाई ब्लेट को किदर डालने हर्ट के अंदर तो इनके नाम में वेन होगा है या आल्टरी बिटा कावा का मतलब होता है बढ़ा कावा शब्द कहीं आ जाए कावा, C-A-B-A कावा का मतलब बढ़ा बताओ, वन, टू, या त्री सबसे मोटी कौन सी है इसका नाम है वेना कावा क्या नाम है तो सर नीचे वाले को भी बोली है वेना कावा बिल्कुल बोले ले अब ये उपर से आ रही है उपर के लिए शब्द होता है सुपीरियर सुपीरियर मतलब उपर तुम लोग कहती नहीं हो, कभी-कभी ये अपने आपको बहुत सुपीरियर बनते है सुपीरियर मतलब अपने आपको बहुत ऊपर लगाती है तो ऊपर वाले पाइप का नाम हो जाएगा सुपीरियर मेना कावा नीचे वाले पाइप का नाम हो जाएगा inferior विटावा सीख गया हो तो ही हम बोलना मेटा तो उपर से गंदा गंदा ब्लेड कौन लाया superior विटावा नीचे से गंदा गंदा ब्लेड inferior विटावा राइटेट्रिया से राइट ventricle अब इसे किस के पास बेजना है testis ovary अच्छा अब ये गॉंदा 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 कि कौन ब्लड लाया कौन ले गया लेकिन स्टेप बाई स्टेप प्रोसेस एकदम क्लियर होनी चाहिए दो तरीके से मभायो पड़ते एक हमें आता है और शायद अंसर ये होना चाहिए एक यही होगा इन दोनों अंदाज में अंतर होता है समझता है मेरी बात जो दूसरा वला अंदाज है वो सेलेक्शन कराता है पहला वला अंदाज आपको जूठा आवाज देता है कि आपको बैलो जी आए अब ये जो मोटा सा बलट का पाइप निकला इस मोटे से बलट के पाइप को हमें कितने पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा दो एक जाएगा राइट साइड और एक जाएगा लेफ्ट साइड देखते जाना एक गया राइट साइड और एक गया लेफ्ट साइड मैंने कल के लेक्चर में आपको सिखाया था ब्लड में कुछ भी डालना है ब्लड में कुछ भी डालना है या ब्लड से कुछ भी निकालना है आल्ट्री इस्तमाल होगी बेन इस्तमाल होगी या कैपलरी हमेशा कैपलरी खीशो पूछ तो लोग क्या सांस सांस कहां तक गई अब इसे किस के अंदर जाना है ब्लड तो बताओ किस पाइप के माध्यम से जाएगी कैपलरी बोलो यार और सियो टू बाहर होगी तो किस के माध्यम से कैपलरी बताओ फिर यहां पर कौन सा पाइप होगा को तो ही नहीं हो यार कैपलरी क्या करेगी कैपलरी से क्या होगा कारबन डाय ऑक्साइड ब्लड से निकल के किस में आ जाएगी लंग से और ऑक्सीजन चली जाएगी सेम घटना यहां भी घट जाएगी जब कारबन डाय ऑक्साइड निकलेगी और ऑक्सीजन घुसेगी तो बताओ oxygen की मात्रा क्या होगा बढ़ रहा होगा और carbon dioxide की मात्रा घट रही होगी क्या कर रहे हो यार मैं अगर किसी चीज़ को बाहर निकालना हो तो वो कम हो जाएगी तो carbon dioxide अब blood में क्या हो जाएगी कम और oxygen क्या हो जाएगी जादा यह मत बोलना carbon dioxide खतम हो जाएगा, ऐसा नहीं होता, खतम हो जाएगा, कि ब्लड यहाँ पर रुका रहेगा, कि जब तर भाईया carbon dioxide पूरी नहीं निकलेगी, हम यहाँ से हिलेगे नहीं, अरे, ब्लड भाग रहा होता है, बोलो यार, जितनी निकल पाई, निकल पाई, बाकी बा दी, बस आखों तक ही सीमित रहना, एक बात कह रहा हूँ, यह बताओ बच्छो, oxygenated blood, में oxygen जादा है, बताओ बॉड़ी में परतेकसल को क्या चाहिए, oxygen, मैंने blood से कहा, कि अब तुम्हारे पास oxygen आ गई है, तुम चटक, लाल हो गए हो, अब तुमें चले जाना चाहिए, कि इसके पास, बॉड़ी के पास, हाँ, ताकि सेल क्या करें, oxygen, निकाल लें, और CO2 डाल लें, यह साहब चले तो जाते, लेकिन परेसर नहीं है, और यह तो साला न्यूटन, अरे न्यूटन, सर उपर जाना है, सर अगेंस दा, ग्रैविटी, हाँ, सर अगेंस दा ग्रैविटी जाना है, सर प्रेशर चाहिए, मैं गाँ भईया, प्रेशर तो दो ही जगाह में फिल किया है, एक यूरिनेरी ब्लेडर में और एक हर्ड में, अरे, लेकिन यूरिनेरी ब्लेडर हो तुम जा नहीं सकते, क्योंकि तुम ब्लेड हो, और जाओगे तो पतर लिए इंसान क्या निकालेगा, क्या मैंने कुछ गलत था, मैंने आपसे वैक्यानी किस तरकी बात की, अब ये इसको वापस जाना पड़ेगा, किसके पास, लेकिन अब क्या होगा एक घटना घटेगी, पहले मतला लेफ्ट साइड याएगा की राइट, लेफ्ट साइड लेफ्ट साइड बहुत लेगी बहुत फाइदे जनक होता है, अगर ये दो पार्ट में ना टूटता सीज़े चला जाता ना, लेफ्ट एट्रिया में तो दिक्कत हो जाते है, लेकिन आप वह स्लेबस में नहीं तो मैं बताऊंगा नहीं, थोड़ा सा फ्लूड मेकेनिक्स का कौन से इसके सामने क्या पढ़़ा है, राइट एक्रिया, बोलो यार, और जाना इसे किदर है, लेफ्ट एक्रिया, एक कॉपी ले ले, कॉपी लाओ, ये मान लो हरुड़ा, ठीक, ये मान लो क्या है, हरुड़ा, दो पाइप लाओ, दो पाइप लाओ, तुम चार पाइप ला रह कि अच्छारे की राइट वाला कैसे घुज़ए गया ये मानगो हर्ठ है क्या है है हर्ट फकड़ू बहन है ये दो पाइग है ये पीछे, ये पीछे से गया, और लेफ्ट एक क्या में खुला, नहीं समझभा है, मतलब अगर हर्टवा उठाओ, हर्टवा उठाओ, तो ये तो पीछे से गया, और घुज गया, अब पीछे से हम कैशे दिखाएं, उसके लिए इनसान को में कैसे बनाना पड़ेगा, पीछ सिर्फ छेद दिखा देते हैं, ये, देख रहां, दो इधर वाले, और दो उधर वाले, सर ये वाला क्या है अच्छे, बिटा ये वाला गल्की से लगा हुआ एरर है, बताओ यहां तक बात क्लियर है, इस समय ब्लेट लेफ्ट एट्रिया से होकर कहां पहुंच जाएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल, क्लियर हो तो हां बोल दो यार, क्लियर हो तो पूरी क्लास हां बोल दे, सबसे पहले उपर से गंदा गंदा ब्लेट, सुपीरियर वेना कावा, नीचे से गंदा गंदा ब्लेट, इंपीरियर वेना कावा, राइट एट्रिया से राइट वेंट्रिक अच्छा अब पाइपों के नाम रखने हैं हमों को, क्या रखने हैं, पाइपों के नाम, मैंने आपको पहले लेक्चर में सिखाया था, पल्मोन का मतलब क्या होता है, पल्मोन मतलब, लंग्स तक अगर कोई पाइप गया है, फिर सुनो मेरी बाद, लंग्स तक अगर कोई पा पल्मून आएगा और जो ये वापस लेके आ रहे है दो पाइप इधर से दो पाइप उधर से इसके नाम में भी पल्मून लोगी आएगा लेकिन सर ब्लेट का वो पाइप जो हैट से ब्लेट को बाहर रिखा लेगा उसके नाम में क्या होगा, आल्ट्री, और जो ब्लेट को अंदर ले जाएगा, उसके नाम में क्या होगा, वे, क्लियर हो तुहां बोल दो यार, जो ब्लेट बाहर ले गया लंग सक वो पल्मोन्री, आल्ट्री, और जो वापस लेकर आया पल्मोन्री, वे, सिर्फ मेरी बात दिमाग उसके लेक्शेर में लगाये जाता है जहां पर मैं बेसिक्स ना बता रहा हूँ भी नहीं बता रहा हूँ जीरो बनतौँ जीरो कुछ नहीं बता रहा हूँ किसे बस सुनते जाईए आप सीखते चले जाएए अब आप मुझे बताईए ब्लड इस समय कहां पर हाल्ट में तो है चच्चा लेफ्टर वेंटरिकल यहां पर है बोलो यार अरे आगे ना ब्लड साफ होगे अब बताओ जल्दी से ब्लड को कहां भेजना चाहते हो बॉडी बोल दो या बॉडी सिस्टम उपर भेजना चाहते होगी नीशे दोनों तरफ आओ भेजता हूं मैं तुमारे सामने आज भेजूंगा ब्लड ऊपर भी बेजूंगा और अरे सर यह क्या बना दिया यह तो सरम को लग रहा जैसे जब हम छोटे थे तो गणित में ऐसे चांप मानते थे यार या नहीं आ रहा है अरे आर्क वेट अंगरेजी में से क्या बोलते है और इस फाइल का नाम होगा और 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 प्रलेफ ऑ पेले जातीरी व्योजम है की लोप बोलते ही नहीं हो यार तुमें कैसे बता है गलैड भाहर ले जा हर जो ब्लड बाहर ले जाएगा हल्ट से वो आर्क ओफ ऐउटा से समझ नहीं आप बताओ ब्लड ओपर ले जाना है या नीचे बलट दे ले पाइप ऊपर एक पाइप नीछे उपर से नीछे तिया चीशाहिए है तीम पाइप ऊपर एक पाइप नीछे उपर से नीछे अहां समझभाए विटा अब पूछो क्या होगा अरे पूछ लो क्या होगा Cell Oxygen ले लेगी Carbon Dioxide दे देगी उपर से गंदा गंदा Blood Superior Vena Kawa नीचे से गंदा गंदा Blood Inferior Vena Kawa Right Atria Right Vendricle Pulmonery Aldry अदान प्रदां Pulmonery Wing Left Atria Left Vendricle Arc of Aota 3 Pile उपर 1 Pile नीचे उपर से नीचे कुछो अब क्या होगा Cell Oxygen ले लेगी Carbon Dioxide दे देगी उपर से गंदा गंदा Blood Superior Vena Kawa नीचे से गंदा गंदा Blood Inferior Vena Kawa Right Atria Right Vendricle Pulmonery Alt A ये क्या कर रहा हूँ? आइच पार्ट में डिवाइड कर रहा है क्या? एक Right Lung एक Left Lung अदान प्रदां Pulmonery ये क्या है? दो इधर से दो इधर से Left Atria Left Vendricle आर को, इंपाय, क्या उपाय, इंपाय, बाइड पीजरे, उपाय से डिये जए उचोड क्या होगा? सेल आक्सेजन ले लेगी Carbon Dioxide दे देगी उपर से गंदा गंदा Blood Superior Vena Kawa नीचे से गंदागंदा Blood Inferior Vena Kawa राइट एक्रिया राइट वेंटरिकल पल्मोनरी आल्टरी अदान परदां पल्मोनरी वेंग लेट एक्रिया लेट वेंटरिकल आर्क ओफ एओटा तीन पाइट पाइट दीजे ऊपर से दीजे उच्छो अब क्या होगा सेल अक्सीजन ले लेगी सेल कार्बन डायोकसाइड दे देगी उपर से गंदा गंदा बलड सुपीरियर में ना कावा नीचे से गंदा गंदा बलड इंपीरियर में ना कावा राइट एक्लिया राइट वेंडरिकल पल्मोनरी आल्ट्री अदान पर्दान पल्मोनरी वें लेफ्ट एट्लिया लेफ्ट वेंटिकल आर कोफ एक्रॉट अब क्या होगा कर्या और की अब क्या है अब बोले के अब दो रूपर से घंडरी अब दो प्ल्मोनरी अधीपनार प्ल्मोनरी वें लेफ्ट एट एक अपर एक निचे ओपर अब क्या होगा अब क्या होगा अब रोक जाओ तुम लोग मेरी लेने लगे हम शुरुवात हम किये और तुम तो हमारे उपर टूट बले बहले बताओ ये पूरा सर्कुलेशन क्लियर है सुना सकते हो इशारा हमारा अन्दाज हमारा आवाज आपकी पक्ता बूल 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 इंपीरियर में ना कावा राइट वेंटरिकल पल्मोनरी अप्रुवात है पल्मोनरी अधान परण पल्मोनरी वे लेफ्ट एट लिया आपका पहोंटा तीन पाई पॉपर एक पाई नीचे उपर से नीचे इस दिस क्लियर? दन? आगे बढ़ना होगे? आओ अब क्या होगा? बताओ नहीं समझाए रोटी है क्या? क्या क्या होगे? क्या क्या होगे? क्या ? Oh my god, what kinda your question? Oh my god Yeah, I'm both. Yes. Okay, yes. yes. Good night, ha. कह रही है редुर नीचे से इसटाईगा, थो एकिंसदे, अग्या आताँ रहा है नीचे भी कोई फ़प्पक वागा हो क्या? ऐसे नहीं से? ओने नीचे कोई फ़पप नही index वो आएगा ऐसे जो कि मैं बताऊंगा आगे मस्कुलर कॉंट्रेक्शन की वज़े से वेंस में बॉल पाए जाते हैं दिस्किलर्ण धीरे-धीरे ओपर चड़ता है वो मैं आपको भी आगे बताऊंगा जोंट वरी ओके गुनाइट चलो अब मैं कुछ लिखने जा रहा हूँ देखते हैं कितने परतिशत छात्र देखते हैं कितने परतिशत छात्र मेरी लेखनी को पकड़ बाते हैं जो समझ जाएगा वो हा कहके दस्तक देगा दस्तडक नहीं देगा वोई लिके गाने बहुत सुंदर लिको मेदेखना बहुत सुंदर लिको मेदेखना बहुत सुंदर लिको मेदेखना राया? राइट विंडिकल से पल्मूनरी आल्ट्री लिकने का तरीका लिकना मज़ा जाएगा पल्मूनरी आल्ट्री पल्मूनरी आल्ट्री पल्मूनरी आल्ट्री से पहुचेगा किसके पास? यह क्या किया? लंग्स में होते होते क्या होने लगा बल्ट? ऑक्सीजिनेट है पकड़बाय लिकने का तरीका? अरे वाह आपने पाइंस्टाइन की रिसर्च पूरी समझीए पल्मूनरी वेड लफ्ट एक्रिया लफ्ट वेंट्रिकल कौनसा पॉल्मूनर? साइक्स लेट वेंट्रिकल से आर्क वेवटा आगे पढ़ाओंगे याँपर से वी उनर्वाल आर्क वेवटा से देखो तो मजह जाए उधर देख भाई सेलेक्शन इधर नहीं इधर है बॉडी ले गया था ऑक्सीजिनेट है हो गया डी ऑक्सीजिनेट है नहीं समझभा है यह हो गया हमारा ब्लड सर को लेशर अब क्या होगा सेल अक्सीजिन ले लेगी सेल सियो टू दे दे उपर से गंदा गंदा ब्लड सुपीरियर वेना कावा नूचे से गंदा गंदा ब्लड इंपीरियर वेना कावा जाता है थिक मालव तुमको उठा के बॉड्य फिट करना थिक अब भूम के वापस बॉड्य में जाना है तो बताओ हल्ट से कितनी बार गट गुजरेगा भेख लो एक बार जाएगा राइट जाएगा और एक जाएगा लेट साइग तब दुबार जाकर कहां पहुचेगा बॉड्य में इंपीर जाएगा यूमन एफ डबल सर्कुलेशन यूमन में डबल सर्कुलेशन चीव होता है क्योंकि बॉड्य में भूम के वापस जाने के पहले ब्लेट को हल्ट से कितनी बार गुजरना पड़ता है दो बार पका अरे यार एक बार बॉड्य से आया एक बार बॉड्य सुनो में बार इदर बहुत सुंदर लाइन आनी बहुत सुंदर लाइन बोलना नहीं माट डाले में एक बार हल्ट से गया बोडी में और एक बार BODY से हल्ट को आया ये एक circulation हुआ अबे एक बार ये हल्टी तो आया भाजू लेफ्टेट एलेफ्वेंडिकिल एक बार हल्ट से कहाँ गया बोडी में और फिर बोडी से कहां आया हल्ट में ठीक और एक और यह बहुत अच्छा पनाने सुनों एक बार हर्ट से फिर निकला लेकिन अपकी गया लंग्स हो वापस आया हर्ट को अपर आधी हो क्या एकदम क्लियर है वाद बोलो भई या बहुत सुन्दर लाइन मुझसे निकलने वाली है सुनों डबल सर्कुलिजन क्यों कहता है एम्स में एयार आ चुका इसके उपर सुन्दर बोलो भी बोलो भी बोलो भी उच्वा जुब मुपर लेकिन लेफ्ट बेंटिकल से जब ब्लेंड निकला गों के कहां गया राइट एक लिया तक एक समझ के है ये कहलाएगा बॉडि पॉ बॉडि सिस्टम भी मोनते है न ये कहलाएगा सिस्टैमिक सट्लेश्ट systemic circulation क्यों heart से निकल कर body system तक जाना और body system से वापस heart को आना तो exam में question आया था systemic circulation का सुनते ही नहीं हो यार systemic circulation systemic circulation कहां से कहां तर left ventricle से लेकर आपका right atria था क्या कर रहे हो यार systemic circulation का काम क्या है body को body को सारी अच्छी अच्छी चीज़ परण करना और अच्छी के glucose हो गया amino acid हो गया पानी हो गया vitamin हो गया, hormone हो गया, oxygen हो गई और गंदी गंदी carbon dioxide body से लाना, पहले बता ये बात clear हो तो हाँ बोल दो यार left ventricle से लेकर right atria तक कौन सा circulation हो अच्छी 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 करो right ventricle से blood निकला और left atria तक आया सुनो यार right ventricle से गया, lungs को lungs से वापस आया, heart को lungs तक जाना और lungs से आना अगर body तक जाना और body से आना systemic circulation है तो lungs तक जाना और lungs से आना problem मेरी circulation है क्या बात है, ये क्या है circulation है क्या ये बात शमच गया पक्का, साहिल सर तक जाना और फिर वापस आना साहिल circulation है बो यार मुझसे दूर जाओगे, वापस जरूर आओगे क्योंकि दुनिया गोल ही नहीं छोटी भी है अरे यार मुझसे दूर गई हो और फिर वापस आ गई तो ये पूरा सर्किल कहरा है गा साहिल circulation अरे यार बोडी तक गई हो और वापस बोडी से हल्ट में आ गई इस इस सिस्टेमिक circulation लंस को गई हो और वापस हल्ट में आ गई पर मोली circulation जाओगे चाहें विज्ञान कहता है दिल से जो चीज दूर गई है वो वापस जरूर आएगी, एक बार नीट तो निकालो साहब, सब वापस आएगा, समझवाए हमारी बार, चेहरे वे खुशी देखिए या, इधर देखो, दिल से जो निकल के गया है वो वापस घूम के दिल ही में आएगा, अच्छा बहन तुम अंदाजा लगा सिखें कि पल्गोंडी सर्कुलेशन का काम क्या होगा, अधर लंग्स तक भेजने का काम क्या होगा, सियो टू वाहर करना, ऑक्सीजन अंदर करना, ब्लेट को बाडी तक भीजने का, अरी, बाडी चली गई, लाकर आप बाडी को ज्या कंदी-कंदी CO2 लेना, एक दम क्लेर है वाली बात, that's why we say we have कौन सा सर्कुलेशन, कबल सर्कुलेशन, क्लेर है, आए, अब आगे बरते है, बोल्ट की तरफ देखिए और मेरी बात को समझे, अभी तक तो आपने बोल दिया, तीन पाइप उपर, एक पाइप, नीचे, उपर से, नीचे, ये तो आपने बोल दिया है, अब आपको कुछ पाइपों के नाम याद रखने है, नाम याद मैं करा दूँ, अससे पुझे, चार बात मेरी सुन दो, सारे नाम याद हो जाए, ठेक, याद करो, पहले दिन मैंने गोल्डन वर्ट्स लिखवाई थे, कि ये बाय गैस्टर मतलब स्टमक, ना पता हो तो लिख लेजेगो, गैस्टर मतलब स्टमक, जी ए एस टी ई आर, गैस्टर मतलब स्टमक, इंटेरोन ए एन टी ए आर ओ एन, लिख लेओ, इंटेरोन इंटेरोन का मतलब इंटेस्टाइन इंटेरोन का मतलब इंटेस्टाइन आपके पास ये फट लिखे हैं किया बेटा पढ़े थे क्या पहले हमीजे इंटेरोन मतलब इंटेस्टाइन ब्रैकिया मतलब आर बी आर ए सी एच आई ए B.R.A.C.H.I.A. Brachial मतलब R या brachial लिकलो और अच्या Brachial मतलब R बहर लो इसको लिको यह नहीं लिको आ रहा रहा Brachial मतलब Gills इन डोनों में अंतर रहा रखना N का है N लग गया मतलब बात किसकी हो रही है मश्रियों के? Gills की Brachial मतलब R Brachial मतलब Gills सब वर्ड कहीं आ जाए Inspector बढ़ा है कि सब Inspector Inspector बढ़ा है गई है नाम की लंबाई देख के बढ़ा मत देखा जो गाईजा सब का मतलब होता है नीचे बस इतने बढ़ा आपको बता हो गैसे लिए Gaster इस चमक और हिपर मतलब मैंने आपको बताया था क्या होता है लिवर हिपर शब्द कहीं आ जाए इसका मतलब लिवर हो गया बोल्ट की तरफ देखिए हटा रहा हो हटा रहा हो बिटा अब आजाओ बिटा most important part यही है जिसको शिखाने के लिए पूरी कहानी मैंने बताई है आज इतने भी लीला रशी गई है वो सिब अब आने वाले 15 मेट के लिए रशी गई है मन से देखेगा एक एक पाइप को सारे पाइप खड़ा खड़ याद हो जाएंगे कोई भी ब्लेट का पाइप जो हर्ट से ब्लेट को बाहर ले जाएगा उसका नाम क्या होगा आर्ट रे चलो मान लो यह आपके सोनू भाईया सोनू भाईया बता है सामने से बनाओंगा अगर अगर मैं सोनू भाईया को सामने से ड्रॉ करता हूँ सामने से मतलब प्रेंट से मुझे ऐसा ड्रॉ करना पड़े बाद सर के लेकिन सामने से ड्रॉ नहीं करना है साइट से ड्रॉ करना है अरे यह आख्या ओड़ें चाले कुछ जाड़ा उपर नहीं होगी अरे यह माल लो ये मान लोग सोनु भईया का मुह हो गया ये सोनु भईया का हाथ हो गया ये हमारे सोनु का दूसरा हाथ हो गया और ये सोनु भईया का डाया प्राग हो गया डाया फ्राम के नीचे का शरीर अगले पेश में बनाएंगे पहले डाया फ्राम के उपर की कहानी समझते है यहाँ पर क्या रखा होगा मेरे सोनो का दिल रखा होगा सोनो किते लोगों ने सोना है सोनो सोना है ठिक, राइट साइड से निकलती है, आर्क ओफ एयोर्टा, तीन पाइप उपर, नीचे, ना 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 नीचे से में कोई बतलब ही नहीं, अभी हम उपर ही उपर, पहला पाइप, दूसरा पाइप, तीसरा पाइप, च्यालो, कॉपी किताबे छोड़ दीजे, दिल ठाम के, तुमारे MBBS तक काम आये गई, जो आपका पहला पाइप है, इसको दो पाइट में डिवाइड करो, जब किसी पाइप को तुम दो टुकड़ों में बाटोंगे तो वो पतला हो जाएगा की मोटा, उनको ये काई कर दी यो उसको, अलग-अलग करो, हाँ, अब एक चला जाए चला जाएगा, हाथ को ब्लट दे ले, और एक चला जाएगा, ब्रेन के राइट साइट को ब्लट देने, इधर देको ब्रेन के दो साइट, एक राइट और एक लेफ, पाइप आया पहला वाला, कितने पार्ट में बटा, दो, एक हाथ को चला जिया, और एक ब्रेन को, ब्र एक चला गया, हाथ को ब्लेट देने, यह क्या होगे? इंग खतम होगे, एक चला गया, राइट साइड देने, ब्रेल को, और एक चला गया, हाथ को ब्लेट देने, सीखते जाना भी आना हो आना से, ठिक, नाम कुछ होते होंगे, मुझे नहीं पता, जब नहीं पता तो पढ़ा कायना है, पता है, ब्रेन के राइट साइड को ब्लेट दोगे की लेफ्ट को भी दोगे, लेफ्ट को भी दोगे, बीच वाला पाइप सीधे चला जाता है, ब्रेट के लेफ्ट साइड को ब्लेट एक पाइप चला गया सीजे लेफ्ट को ब्रेंद में अब बताओ तुम खुद सोचके बताओ ये तीसरा वाला पाइप किसे ब्लड देने जाएगा लेफ्ट वाले हाथ को सुनते जाओ यार सिखाता चला जाओंगा ये चला गया लेफ्ट वाले हाथ को ब्रेंद में ठीक सीखते जाना अब क्या-क्या इनके नाम होंगी आप सोचके बताओं बेटा मैंने आपको पढ़ाया था सिफैलो मतलब सर हेड को हम लोग क्या बोलते है सिफैलो बोलते ही नहीं हो यार हेड को क्या बोलते है सिफैलो एक दम क्लियर आप समझना ब्रेकिया मतलब क्या पढ़ाया था आर जो इतना पाइप है जितना मैं ऐसे बना रहा हूं इतना पाइप इतना पाइप कॉमन है हेड को भी जा रहा है बोलो यार और आपका हाथ को आएगा brachio, brachio मतलब क्या हो गया, हाथ, brachio, क्योंकि कितना pipe वांद में भी जा रहा ब्रेडेने, और इतना ही pipe से blood brain को भी जा रहा है, सिफेलो मतलब सर नाम होगा ब्रैकियो सिफेलिक ब्लड बाहर जा रहा है कि अंदर आ रहा है बाहर तो ब्रैकियो सिफेलिक आज़ दो नाम रट रहे हो भी समझ रहे हो पका आओ बेटा कैरोटिड का मतलब होता है related to brain कैरोटिड शब्द कहीं आ जाए C-A-R-O-T-I-D कोरोणेरी नहीं कोरोणेरी मतलब हर्ट काइडेक मतलब भी हर्ट कोरोणेरी मतलब भी हर्ट C-O-R-O-N-A-R-Y कोरोणेरी मतलब हर्ट कैरोटिड मतलब brain लिखवा दूँगा अभी सुनो तो जो brain को blood देने गया वो कहलाएगी कैरोटिड आल्टि कैरोटिड का मतलब related to brain कैरोटिड आल्ट लेकिन ये right side देने कही है कि left तो right कैरोटिड आल्टि कोई दिक्कत है तो जो left side देने कही है उसको क्या बोल देंगे left कैरोटिड आल्टि सरम्बो तो लग रहा है जो एक pipe है इसी को चीर दो दो अलग पाइप ठांस दो यहीं हो जाएंगे दूसरे और तीसरे यहाँ पर एक ही pipe दोनों को दे दे रहा है brain को भी दे दे रहा है और right hand को भी दे दे रहा है right brain को right hand को लेकिन इस case में क्या हो रहा है brain के लिए left side अलग pipe गया है ब्रेकियो सिफेलिक, साइफेलिक नहीं होता साइफेलिक, सिफेलिक आर्ट्रे, अब लेकिन इसके बाद, इस पॉइंड के बाद, जो हाथ को पाई गया इसका नाम बतल जाता है, आपको पता होगा, यहां पर एक हड़ी हुए, यह, यह हड़ी देता है, अरे जिसमें बउनिटी बोन भी बोलते है sú कहते हैं हाँ कहते हैं जिन म हिलाओं में उटिक्ती है यह बोन कोलर बोन ब्यूटी-बोन यो कोलर बेबाई जाती पुन- dishonour-मानी- जाती है और यह अगर पुरुशूँ में- दिख जाये तो कुछ पोश्चित कहलाते है डबल स्टेंडर्ड अगर ये ब्यूटी बॉन महिलाओं में दिखती है तो इसे सौंदर रिकाप्रतीक माना जाता है और यही पुरिशों में दिख जाए तो कोशित माना जाता है कितना डबल स्टेंडर्ड समाज है भाई साब इदार आओ ये जो पाइप है ब्लडगा ये इसी हड़ी के नीचे से जाता है नीचे के लिए एक वर्ड इस्तमाल होता है सब तो इसका नाम होगा क्लैविकल के नीचे से गई सब क्लैविकल आज़्टी क्लियर है? सब ग्लेविकल आल्ट्री क्लेविकल के नीचे से गई तो क्या हुआ सब क्लेविकल राइट साइड गई तो पूरा ना पढ़ कि मैक्स इससोपर नहीं जाना है, बना आप सारे भी याइध करने लगो तो हो गया पंटागा, यहीं M-E-B-A-N-O-T-B-Y, निपते आदो पूरी प्रैट साइड गया, राइट साबकल्राइड साबकल्राइड का लाइड प्रेण ख如果你 है रहा है इतना प्रहोँ वरे किलियर हो तो भीज-बीज में दौरे बढ़ते हैं मुझेज पता नहीं क्स-किस प्रकार के दौरे रहा ही है कोरोनेरी शब्द आ गया कोरोनेरी ओबलिक कार्डेक हर्ट की बात हो रही है वहीं पर कैरोटिड ओबलिक ए ब्रेन सिफैलों के अंदर है या बाहर ब्रेन दिमाग ब्रेन जो हेड के अंदर है तो इन सिफैलों इन मतलब क्या हो गया अंदर तो अगर कैरोटिड आ गया या इन सिफैलों आ गया तो इसे क्या बोलते हैं हम लोग ब्रेन जो पूरी बाड़ी को ऑक्सिजन सप्लाई करा रहा है भाई साथ पूरी बाड़ी में ब हाइट के लिए एक पाइप मिदलता है पतलासा जो हाइट की मसल को ब्लट देता है अब इसमें इधर दिख नहीं रहा है और मैं उसके ओपर शेडिंग कर दो दो एक हाइट को राइट साइड बट देने जा रहा है और एक लेफ्ट इसका नाम होगा कोरोनेरी आईट्री कोरोनेरी का मतलब क्या हो गया है अब नाम दे दो राइट कोरोनेरी आईट्री लेफ्ट कोरोनेरी आईट्री अरे यार इमानदारी से रट रहो या समझ रहो यार कुरुनेरी आल्ट्री खड़ और अउट उपर में इतना ही पढ़ना था चलो उधर मत देखो पहला पाई ब्रैकियो सिफेलिक ब्रैकियो सिफेलिक जो की दो पार्ट में टूटा अब राइट लफ मत बोलो अंडरस्टूड है सब क्लेविकल क्योंकि क्लेविकल के नीचे और क्लेविकल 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 नहीं ठासा है कि नहीं ठासा है ठासा अच्छ आप अगर मैं आर्क औफ अलटा को बाहर निकानके दिखाऊ अगर। आर्क आफ एरोड़ा को बाहर निकाल के दिखाओं और इसी के ओपर क्या बना हुआ है समझ गया ना मेरी पर तो ये बताओं जो मैं आप कर रहा हूँ मुझे अच्छे से बताना बेटा क्यों खेल बहुत बड़ा यहां जाब ब्लेड ऊपर जा रहा है ऊपर को एसेड़िंग बोलोगी की डिसेड़िंग एसेड़िंग इतनी ए ओड़टा को बोलेंगे एसेड़ि कौन सी है और्टा एसेंडिंग ए और्टा ये बेरा बेरा है तो ट्रांस्वर्स है और्टा पढ़ो मत नहीं पूछेगा यहां से खल्ड के पीछे से जा रहा है कि आगे से पीशे के लिए word इस्तमाल होता है दो तो पीशे से नीचे गया वो क्या क्या लाएगा दो जला हो लगशा एक्स्टरिशन खुलना जर्थ एक्स्टरिशन एक्स्टरिशन अजितरी प्रोडटक्ट अिट्सेलिमेनेशन यह तो यह तो पेज नमबर 291 पर देखो Dorsal Aorta लिखा हुआ है, अगर मिल जाए तो बताना, 291 पर देखो Dorsal Aorta लिखा है, मिली नहीं रहा है, हाँ भई, मिला Dorsal Aorta, मिल गया, अरे पहले पेज एक्स्टीशन पर है, डाइगराम देखो, डाइगराम, डाइगराम मिला, अब आ जाओ, ये क पुछनाया, हल्ट के नीचे के अंगों को, जो हल्ट के नीचे अंग पाये जा रहे हैं, उनको ब्लट देने कौन जा रहा है, Ascending Aorta की Dorsal, Dorsal जा रहा है, डाइगरे ब्लट देने, आओ, अब नीचे की कहानी क्लियर कर रहा हूँ, किसे अटा दू, किसे अटाओ, किसे वाला सिस्टम, ये सोंगो वहियां की दोनों टावे, एलफेंटी, आसिस हो गया है, आओ, ये था डाया, फ्रा, ये था, ये था, डाया, फ्राओ, अब कुछ बनाना नहीं सिर्फ सीखना है, डाया फ्राँग के ऊपर क्या रखा हुआ था हर्थ, भोलते नहीं आप लो गया, पाइपो के नाम याद हो गए नभीया, आर्कॉं एवल्टा आर्कॉं एवल्टा डायाफ्रांग को फारते हुए क्योंकि डायाफ्रांग पूरे में क्या है पर्जा बोलो यार उसे पंक्षर करते हुए आ गई नीचे ये बताओ राइट टांग को खून देना है कि लेफ्ट की दोनों को तो एक दे दो राइट साइट एक दे दो लेफ्ट जाए एक स्ट्रीशन में देखो इसे लोनों दो पाइप काट दी है अच्छली में किड्नी टांग में नहीं हुदे ना किड्नी यहां होती है तो अब एक राइट साइट चला गेलवेट देने और एक लेट साइट उन्होंने पाइप काट के दिखाया देखा आईए इधर देखेगा इधर बोल्ट की तरह बच्चा इधार बच्चा इधार समझेगा यहाँ पर मैंने आपसे कहा था मौजूद होता है लिवर ठिक यह ह लिवर आराम आराम जिसी कीएगा जल्दबाजी मत कीजेगा इसमां इसमें जल्दबाजी करेंगे तो चीज खराब हो जाएगी यह पाइप बॉड़ी के बिलकुल बीचो बीच गया है लेकिन अगर मैंने इसको बीच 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 बनाया तो मैं आपको सिखा नहीं मैं ऐसे कहो तो बच्चो किनारे बना दूँआ तो आसानी हो जाएगी समझे नहीं पा रहा है नहीं समझभा रहा है इस तमक यहां होता है यह पाइप बिलकुल बीचो बीच गया है इस तमक इधर होता है लेकिन पढ़ाने की सहूलियत के लिए ताकि ज़्यादा घुमाना बना पड़े स्टाइलर को मैं डाइग्राम अपने अकॉर्डिंग मना रहा हूँ क्लेरे बर आओ तो अब मैं क्या करता हूँ यहां पर बनाओंगा इस तमक अब लाज इंटेस्टाइन अब लाज इंटेस्टाइन नहीं बना रहे बस इंटेस्टाइन बना रहे एक जनरर लाइग्राम है पीछे से महौल बाहर महौल क्या है फीकल मेंकर इस टमक के नीचे क्या मौजूद होती है इस प्ली याद है याद है कि नहीं याद है यहाँ तक क्लियर हो तो हाँ बो दो यार एक बार में सिखाऊंगा टाइम नहीं लगे ला तो अब मैं सर इस पाइप को यहां से ना लाकर किनारे से लाओ बोलो भईया बोलते क्यों नहीं हो यार अरे आएगा वहीं से नीचे लेकिन सीडी डाइग्राम नहीं है ना यार तो मैं आर्क अगरवल्टा यहां से लाओ ठिक अब इदार रहाँ इस से एक पाइप निकल एडाया फ्राहर को बलड दिया बलड तो सबको देना है भईया ऑक्सिजन तो सब में बटेगी भई सीधी बाद है खरबूजा कटेगा तो सब में बटेगा ऑक्सिजन आई देना तो सबको बलेगा डाया फ्राहर को दे दिया एठ हम नहीं आर्क अगरवल्टा से पाइप निकाला सीधे लिवर को दे दिया ठिक अब यहां से एक निकाला इंटेस्ट टाइम को बलेट दे दिया सबको देना पड़ेगा भाई साब अब स्प्लीन और स्टमक की कहानी समझे गए स्प्लीन और स्टमक की कहानी समझे गए एक मोटा सा पाइप निकलता है उसे बोलते हैं सीलियक आलटे कौन सी आलटे क्योंकि बॉडी के अंदर की कैविटी को क्या बोलते है सीलोम क्यों बॉडी के अंदर की कैविटी को क्या बोलते है सीलोम कौन लोम, सीलोम बॉडी के अंदर की कैविटी को बोलते है अचा अचा बॉड़ी ये अंदर अंदर की कैम्टी को बोलते हैं सी रो तो इस आर्टी को क्या बोलेंगे सीलियक आर्टी ए डॉट का मतलब आर्टी पका अब इसी से स्प्लीन को बलट गया और इसी से इस चमक को बलट गया इस स्प्लीन को बलट देगी इस्प्लीनिक हाल ट्री गैस्तर मतलब को होगी इस intend? इस समक को जो बलट देगा गैस्त्रिक हाल ट्री क्लास में इस तब तैयार करने ही को सिच करिए धर का बə Wahr का बैमा न पाली इंटेरोन मतलब इंटेस्टाइम इंटेस्टाइम को मुपलटो देने वाली मिजंटरे कारे कौन की अज़की निया यह था इसके सांग को गया गैस्तर करें बादि पीछे क्या हम जोटी है खेडिनी अब किडिनी के पीछे हैं में डॉट डॉट बनाओगा और क्यों क्यों डॉट डॉट क्यों ना आडे फीछ करने अब लो के दिन होती है एक नहीं होती है जहां नहीं होती है कर जो ठोपिढ़ा है यजितली याधि नहीं करना है बाइस सिखना है जितना physics conceptual जितनी chemistry conceptual उतने ही conceptual biology क्या एको पाई ब्रटे हो कोरोनेरी मतलब हर्ट तो हर्ट को ब्लट देगी कोरोनेरी आल्ट्री ब्रेन को कौन दे रही है केरोटेंट हाथ को दे रही है ब्रैकियो सिफेलिक अब इधर देखना विटा किटिनी को ब्लट देने वाली कौन सी आल्ट्री ब्रीनल आल्ट्री क्लियर हो तो हाँ बोल दो क्ल चाहते हो ब्रेन इतना sensitive आंग है कि अगर मात ब्रेन को छू भर लो ना इतना sensitive है तो बटा 10-15000 न्यूरॉन कौन मर जाए हैं। 10-15000 न्यूरॉन मर जाए हैं। छूने भर से इतना sensitive आंग है। आप अगर कुछ खा रहे हो मान लीजिए आपने शराप की। ठीक, मान लीजिए एक वकले, कितनी जल्दी मान गई, यस सर, मान लीजिए आपने कोई जहरीला आइटम खाया, अचा ये बताएए क्या ग्लूकोज आपकी बॉड़ी के लिए जहर है या अमरे ग्लूकोज अगर जरुवत से जादा होगा तो भी मौत हो जाती है, पानी अगर ये चीज जरुवत से जादा हुई, तो चाहें कितनी भी अच्छी हमारे लिए, वो क्या है आपके लिए, जहर, एकदम ग्लेयरे वाली बात, प्रोटीन हमारी वोड़ी के लिए कितना जरूरी है, अगर वो जरुवत से जादा हुआ तो वो भी जहर है साला, तो अब अगर ये जहर, ब्लट से होता हुआ सीधा ब्रेन को पहुंच गया भाई साथ, ब्रेन का तो काम लग जाएगा, तो क्या बाड़ी चाहेगी, कि हुजूर के पास डायरे कोई चीज बेजी जाए, ना, ब्रेन इस दा डिस्टिक मेजिस्टेट आफ यूर बाड़ी, ब्रेन आपकी बाड़ी का राजा है, और राजा से, और राजा तुम्हारा बेहत सेंस्टिव है, तो अगर मान लीजिए, आपने कुछ भी जहर खाया, वो जहर सीधे ब्रेन को घूम के पहुंच गया, तो आपकी डेथ हो जाएगी, ब्रेन पेरलाइस हो जाएगा, तो मैं आपको लगता है कानपूर डियम एक नौर्मल हस्ती होगा, कानपूर डियम कौन होगा मालू मतलब है, जो कानपूर डियम होगा ना भाई साथ, अगर वो तुमसे मिलना नहीं चाहता है, अगर वो आपसे मिलना नहीं चाहता है, जाओ मुख्य मंत्री से फोन लगवाले, न यह DM मतलब राजा और आपको पता ही अगर एक डिस्टिक में इस्टेट में बात आ गई जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति जाता है और DM साहब से किसी प्रकार की अभद्र टिपड़ी कर दिया उनके उपर तो DM बहुत मैच्योर होता है DM कभी एक्शन नहीं लेता है कभी नियुक्त बहुत मैच्योर होता है उनका mental level above the level होता है तुपीड़ा मोगड़ा है तरी से क्या भिड़ूगा मुझे बता है अगर भिड़ने पे आया तो लोग कहेंगे कि कभी यहां कोई रहा करता था कोई साह परस्ती है और DM का प्रोटोकॉल इतना खतरनाग होता है इतना खतरनाग कि अगर DM साब की सेक्रिटी पर बात आ जाए ना बिटा तो DM साब कुछ नहीं कहेंगे लेकिन उनके अगल बगल वाले है ना बिटा घर की जड़े खुट जएंगी जड़े कभी लोग कहींगे कि हम इतनी खतरनाग परस्नालिटी होता है और ब्रेन के पास आप डार कुछ नहीं भेसते हैं आप DM से मिलने जाएंगे पहले DM के आपको सेक्रिटी गार आगे मिल जाएगा समझ भी नहीं पाओ तुम ही को देख रहा है और गलती जभी हाथ पीछे तुमने एसे हाथ रखने के पकड़ा ना उत्तिम निट्टा दिये जाओगे क्या पता कर निकाल लेगा नहीं जमचभाए बात को पहले आपको जाना पड़ेगा सेक्रिटी गार्ड के पास वो चेक करेगा कोई हद्यार तो नहीं क्या बात करनी है DM साथ आपकी बॉड़ी का सेक्रिटी गार्ड है को दिक्कत कर सकती है वो चीज ब्रें तक पहुचने नहीं रहेंगे तो लिवर क्या कहेगा कि ये जो ब्लड इधर देखो तो देखो तो आपने कुछ खाया इस समक में गया इस समक से किसमें चला जाएगा ब्लड के पाइप में अब बॉड़ी क्या चाहेगी ये ब्लड ब जाएग तो बोडि जितने भी अंग है सुलो मेरी बात इसको भी समय यार ताइम हो गया गलप हो गया बहुत तरफिक हम इस स्थोड़े ने कुछ अ कर ददवजर मुंकर अ कर अ कर दो दवजर मुझे पता ही नहीं है पांच बज देना अगर मुझे पता होता तो मैं क्लास सोड देता हूँ मुझे पता ही ने पांच बीस हो गया और जब कोई आएगा तो मुझे कोई दिखी नहीं रहा है उसक अब तक नहीं दिखेगा जब तक सेक्यूर्टी गार्ड की कहानी घतम नहीं होगी अब आपने एक जहर खाया जहर का कलर राम कोल पर आप नीला बनाते हैं आपने एक जहर खाया जहर गया ब्लड में मैं बिलकुल नहीं चाहूंगा यह किस के पास जाए ब्रेन के पास पहले लिवर के पास में जो इस है अब बता हो सीलियक आल्ट्री से निकली हुई स्प्रिनिक और और बतले में क्या डाल देंगी कार्बंडाई ऑक्साइड ब्लड में कुछ भी डालना है ब्लड से कुछ भी निकालना है कौन सा ब्लेड का पाई एक दम ख्लेर है बात इसका मतलब यहां पे क्या होगा अदान प्रधान ऑक्सीजन ले ली जाएगी का अक्सीजन लेली जाएगी कार्बन डाय ऑक्साइड डाल दी जाएगी कौन सा बलट का पाईप इस्तमाल होगा क्या प्रेड़ी सुनते जाना भेज दो भेज दो इस टमक्से बलट सीजे भेज दो ब्रेन के पास भेज दो जब कार्बन डाय ऑक्साइड डालोगे तो अब आप क्या चाहोगा सेल्प आपसीजन लेगे की कार्बन डाय ऑक्साइड दे देगे बलट किसके पास बेज होगे हर्ड पिर सुनना बड़ी बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं भाई साब बॉडी में किसी भी अंग तक बलट अगर जाता है बॉडी में किसी भी अंग तक अगर बलट जाता है तो वो अंग ऑक्सीजन ले लेता है और कार्बन डाय ऑक्साइड डाल देता है उसके बाद आप बलट को किसके पास बेजते होगे हर्ड बस यहाँ पर यह नहीं होगा इस समक और इंटेस्टाइन जब ऑक्सीजन लेगी और कार्बन डायोकसाइड डालेगी तो ब्लड सीधे हर्ड के पास नहीं जाता वरना सला हर्ड पंप कर देगा ब्रेन के पास आम तोर पर किसी भी सुन वहन मेरी बास सुनो आम तोर पर किसी भी अंग को आप जब ऑक्सीजनेटेड ब्लड देते हैं तो वो ऑक्सीजन निकालता है सीओ टू डालता है लेकिन वो ब्लड उसके बाद घून के किसके पास जाता है हर्ड लेकिन यहाँ पर यह नहीं होगा क्योंकि अगर इस तमक इंटेस्टाइन से ब्लड चला गया हर्ड के पास हर्ड सीदा भेज देगा ब्रेन के पास और कुछ हो गया तो अब ब्लड वापस लेकिन लौटना चालू करेगा इस तमक को कौन सी आइट्रिगल थी गैस्रिक आइट्रिकल तो इस तमक से जो वेन आएगी उसका नाम होगा गैस्रिक वेन बोलते ही नहीं है बोल दो इस प्लीन को कौन सी आइट्रि ब्लड देने गई थी इस्प्लीनिक आइट्रिक कौन यहां से ब्लड वापस लेके जाएगी इस्प्लीनिक वेन कितना सुन्दर पढ़ाता है मजा जाता है अब खुद मजा आता है अच्छा इंटेस्टाइम को कौन सी आइट्रि गई थी मिसेंट्रिक आइट्रिक कौन लेकर आएगी मिसेंट्रिक वेन एम दी लिगने समझ जाओ को दिक्कत तो नहीं बढ़ा दिक्कत तो नहीं लाज कराओ दोक्तर हकीम एम जुबैर आम तोर पर ये ब्लेट किसके पास जाता हर्ड के पास लेकिन अब ऐसा नहीं होगा पहले ये तीनों पाइप आपस में मिल जाएंगे तीनों पाइप आपस में मिल जाएंगे इन लिवर के पास ये लुक्षू गया ताकि कोई जहरीला माल हो तो लिवर उसको निकाल ले बुलो यार जाना किसके अबे बैट बे आरे कितना वास्रूम भाई वास्रूम पे साब करेंगे इतना इंपोर्टन टॉपिक यार यूमन फिजियो की जान है भाई इलियो ये कॉंट्रेक्शन और यूरियरी ब्लेडर करने जा रहे हैं और रिलेक्शेशन और यूरेथ्रल इस्पिंडर अब पूछे लेंगे तो बता देंगे अब पूछेंगे हम इन से लोटते वग्लूकोस निकलेगा तो ग्लाइकोसूरिया कीटोन बोडी निकलेगी तो निकलेगेशन ही, कोई किट तो इनके पास है यह नहीं, नुएक ज उब खूछेख कैसे कीये थे हैं… आप सुनो एक शब्ड होता हैポॉल्टल सिस्टम, कौनसे सिस्टम? कोई पाइप है? पाइप है, पाइप पाइप है, पाइप जल्दी फुझो कोई पाइप है? कुछो कुछो पाइप, पाइप, लेको पोलिटल सिस्टम अरे यार आज आरवन में शुरू करना है मुझे क्लानड किंग्डम अरे ये पाइप दे दो यार कहीं से पाइप पाइप पाइपकड़े ख़लो पाइपकड़े ख़लो पाइपकड़े ख़लो पाइपकड़े ख़लो मैं एक अंग हो तुम्हें का अंग हो मैंने कहा था blood is a connective tissue blood is connective tissue है जो बॉडी के different अंगों को connect करता है चिपकाता है मैं चाहता हूँ मैं तुम रख कुछ दे रहा हूँ तो उदर से निकालने लगी रोको भे अभी देने तो दो जब मैं इदर से दूँगा तो आप उदर से ले लीजिए यह ब्लड का एक पाईप है ब्लड में कुछ भी डालना है और ब्लड से कुछ भी निकालना है कौन सपाईप इस्तमाल होगा पक्का बोलो यार तिरब पेन का कैप दो मैं पेन का कैप दो बाई लोगी घटी नहीं जाती है मुनना समझी जाती है मैं कुछ डाल ला हूँ वो दर से निकालेगा कैप लरी इसमें कुछ डाला निकला देखा देखा दिकला दिस इस पोल्डल सिस्टम पोल्डल सिस्टम का मतलब कैप लरी से शुरू कैप लरी पर खता हो ये कब इस्तमाल होता होगा जब एक अंग कुछ डालता हो उधर से दूसरा अंग कुछ निकालता हो तेरे नाम से शुरू तेरे नाम पे खता कैपलरी से शुरू कैपलरी पे खता तीन तरीके का पोल्टल सिस्टम हम पढ़ते हैं रिनल पोल्टल सिस्टम हाईपोफाइशिल पोल्टल सिस्टम हिपेटिक पोल्टल सिस्टम आज सिर्फ एक सीखेंगे, बाकी दो के नाम भूल जाईए, ओल्टल सिस्टम समझ गए, कैपलरी से शुरू, पक्ता, भाई इस टमक में कुछ डाल रहा है, रे यार कुछ उनी नहीं रहा है, ममें बता देंगा, मां डाल खींच रहे थे, इस टमक में आपने जो खाया, इंट पागल हो गया साई, इतना मज़ो साई है, अच्छा, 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 ठीए, लिवर, बेटा लिवर, तुम तभी कुछ निकाल पाओगे, जब यहां पर भी क्या हो, कैपलरी, हाँ, कैपलरी से शुरू, कैपलरी पर खता, ये बलड वापस जा तो ये इसके नाम में क्या होगा, वें, पूरा नाम होता है, हिपैटिक, हिपैटिक मतलब लिवर, हिपैटिक पॉल्टल नहीं होता, बेटा, पॉल्टल, हिपैटिक पॉल्टल वें, इसका नाम क्या है, हिपैटिक पॉल्टल वें, समझी कि यहां, पूछेगा, हिपैटिक पोल्टल सिस्टम किसके किसके बीच है, स्टमक, इंटेस्टाइन और लिवर के बीच में, क्लियर हो तो हाँ बोल दो यार, NCIT के कॉर्डिंग स्प्रीन को इंक्लूड मत करना, एक्डम क्लियर है बाद, ओके, दो आल्ट्री के नाम देखो, डाया फ्राम को जो ब्लटदे ले जाएगी, उसका नाम होता फ्रेनिक आल्ट्री, फ्रेनिक का मतलब इसने नहीं बताया, तो जिस एक जगा इस्तमाल हो रहाँ, लिवर को जो ब्लट देने जारी, उसका नाम क्या है, हिपेटीक आल्ट्री, पहले बताओ, यहां तक का circulation एकनम क्लियर हो चुका है अब गंदा गंदा blood liver से होता हुआ किसके पास जाएगा बोलो यार liver नीचे है कि उपर है नीचे inferior venacal बोलो यार इसका नाम होता है hepatic vein प्लीज मेरी मात गहर से सुनो बिटा hepatic portal vein ये है जो इस तमक इंडेस्टाइन से blood किसको ला रही है liver को और liver से blood लेकर कौन जा रहा है हल के पास hepatic vein इसका मतलब अगर exam में पूछे liver तक blood कहा कहा से पहुँच रहा है दो जगा से बटा post matem कर दूँगा NCRT का बस साथ देते रहो मेरा liver को बलट दो जगा से जा रहा है एक hepatic artery से हीपाटिक सीधा बैड़ जा एक hepatic artery से एक बैड़ जा रहा है क्या कर रहे हो यार और hepatic portal vein से deoxygenated hepatic artery से blood इसले जा रहा है कि liver कैसा blood पाए oxygenated hepatic portal vein से इसले जा रहा है क्लियर है तो हम बोलो bulow यार सारे नाम सना दो गयो है जालक डाया – ब्लड को ब्लड कॉन देगा ? फ्रेनिक आल्टेry हम अंग का नाम लेंगे अब भना बनो बोल ते जाएने गहें को यह नाम है डाया – लिवर को कॉन ब्लड देगा ? लिवर को कौन ब्लट देगा लिवर कौन ब्लट देगा हईपैटिक आलिटरि अच्छा ये बताओ उसको क्या नाम है सीलीय काल्टूरी से कितनी प्राँश निकलेंगी दो एक कहलाएगी गैस्टिक काल्टि एक सकेंड एक कहलाएगा ڈगैसٹیک आल्ट्री और एक के लाएगा स्प्लीटिक आल्ट्री. बोलो भईया. अच्छा इसके बाद मैंने आपसे कहा कि आपका स्प्लीन को बलट कौन देने जाएगा स्प्लीनिक आल्ट्री. लिवर को कितनी आल्ट्री बलट देने जा रही है? पांच कितनी लिवर को दो आल्ट्री ब्लड देने जा रही है कौन कौन सी हिपैटिक पोल्टल वें और इसके साथ क्या हिपैटिक आल्ट्री एक दम क्लेर है अच्छा अब मेरी बात सुनना इधर सुनते जाओ मेरी बात सिख गया कसम से इसको ड्रॉआ करो मेरी हाथ यह से करो हाथ देखो अंग उठा है अंग उठा अंग उठे के ऊपर जो हड़ी है यह वाली अंग उठा ऐसे करो यह हड़ी यह हड़ी होती रेडियस आप ऐसे कि रेडियस अलना हवे हम कह रहा है अंग उठे के साइड और छोटी हुली के साइड अलना ये भी आगे जाकर दो पार्ट में डिवाइड कर जाएगी नाम सोचो क्या होगा रेडियल आलड़नी अहाँ अब खीछो इसे रेडियल और अलना जल्दी खीछो इसे देखकर ज़ादा ख्लियर हो जाएगा साजी आलड़नी हो गया सामने देखिएगा फेश लिया सामने बोल्ट की तरफ देखिए बहुत से देखिएगा यह आपको एक काली-काली लाइन देख रही है काली-काली लाइन देख रही है यह काली लाइन क्या हो सकती है डाय अफरा इसी के उपर क्या रखा हुआ है हल्ड हल्ड का राइट साइड आकसी डी आकसी डी आकसी लेट साइड आकसी बहुत से देखो ये निकली है आर्क ओफ एउर्टा ये दो आर्क ओफ एउर्टा से निकली कोरोनेरी आल्ट्री केरोडिट ब्रेन की है भाई साथ केरोडिट कहां की है ब्रेन की ये कौन सी आल्ट्री कोर प्रेलिक आल्ट्री क्योंकि इससे देखो ब्रेकिया मतलब आर्म को भी गया है और इससे राइट साइड के ब्रेइन को भी गया है बोलो यार अब लेकिन ये कहलाएगी सब-clavical क्योंकि ये clavical के के नीशे से गई है जो अंग्टे साइड गई है वो क्या कहलाएगी रेडियल और जो चोटी उमली के साइड गई है वो अलना क्लियर हो तो हाँ बोखो तो है दूसरी वाली आर्ट्री आगे जाकर रेडियल आल्ट्री और अलनर आल्ट्री एकड़म क्लियर हो गया होगा अब इदर देखो बिटा इदर ये है तुम्हारा लिवर ये है इस्टमक आपको किसा इस्टमक यहां कहा होता है अब इदर देखो इदर डायाफराम के नीशे का माल ये क्या हो गया इस्टमक ये क्या हो गई इंटेस्टाइन और इस्टमक के नीशे क्या होती है इस्प्लीन इधर देखो, आर्क ओफ एवटास है, इसमें देखो कि तुझ जादा क्लियर होगा, मैंने कहा था, एक मोटी सी आल्ट्री निकलती, सीलियक आल्ट्री, बोलो यार, सीलियक आल्ट्री कहा गई भई या, आगे जाकर, इस्प्लीन को बलट दी, इस्प्लीनिक आल्ट्री, और और एक निकली कौन सी, मिजेंट्रिक आल्ट्री, अरे इंटेस्टाइन को बलट दिया, अब ये तीनों गंदा गंदा बलट, स्टमक, इंटेस्टाइन, स्प्रीन से, हिपैटिक पोल्टल वेन लाकर किसको दे रही है, लिवर, देख रहा एकदम क्लियर, बोलते ही नहीं हो बढ़ा, अच्छा, ये बताओ, जल्दी से, ये बताओ, ये बताओ, ये बताओ, लिवर से, लिवर को सीधा बलट देने कौन गई थी, हिपैटिक आल्ट्री, और ये हिपैटिक बेन, बलट लेकर आ गई, इंफीर बेन अकावा से, ऊपर से गंदा गंदा बलट, सुबेर मेन चीज तो देखे ही नहीं हुना जरा गौर से सामने देखो जरा गौर से सामने देखो यह हल्ट का बैक साइड है तो वताइए यह एल्टा कौन सी होगी डॉर्सल या वेंटरल और उससे गई है बलड देने रीनल आल्टरी अज की बाते यही तक बागी बाते कल करते हैं थेंक यू धन्यवाद